So finally, अब आप अपने phone में, जो की latest Android version 9 पे work कर रहा है, MIUI 10 के साथ, उस पे Dolby Digital Plus को install कर सकते हैं, So यहाँ पर हमें final support देखने को मिला है, So इस वीडियो में में अपने recently launched, Redmi Note 7 Pro Dolby Digital Plus को install करने वाला हूँ, Step-by-step method से, So वीडियो को बिल्कुल एंट तक ध्यान से देखने, Because अगर आपने एक भी step मिस किया, So maybe Dolby Digital Plus आपके device में properly work नहीं करेगा, So वीडियो को ध्यान से देखेगा, And अगर आप चैनल पे new हैं, तो चैनल को subscribe भी कर देना, Because ऐसी बहुत सारी interesting videos feature में आने वाली हैं, So बिना कोई time waste किये, Let's begin. So first of all आपके phone में Magis Manager इंस्टाल होना चाहिए, जिसका मतलब यह है कि TWRP Recovery भी इंस्टाल होनी चाहिए, So अगर आप नहीं जानते कैसे इंस्टाल करने इन दोनों को उसके regarding मैंने अल्रेडी डीटेल वीडियो बना दिया हैं, तो आप उस वीडियो को यहाँ पर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं, So यहाँ पर installation का part जो है वीडियो के end में आपको बताऊंगा, उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर Dolby Digital Plus अच्छे से work कर रहा है, और यहाँ पर आपको एक आईडिया मिल जाएगा कि इसमें जो sound quality है वो काफी improve हो जाती है Dolby Digital Plus को install करने के बाद, आपको अबाद, So guys now बात करते हैं installation की and मैं फिर से बोलना चाहता हूँ आपके step सारे ध्यान से सुनिएगा because एक step miss किया तो आपका Dolby Digital Plus work नहीं करेगा So सबसे पहले आपको एक file को download करना है and इस file के link मैं आपको नीचे description में दे दूँगा आप make sure करने की इस file को download करने के बाद आपको simply magis manager को open करना है and magis manager को open करने के बाद आपको यहाँ पर जाना है module section में and यहाँ पर आपको plus type का arrow दिख रहा होगा इस पर click करना है and then आपको वो file select करनी है जो आपने download किये Dolby की file so मैं select कर लेता हूँ फाइल को so आपको इस file को select करके ok प्रेस करना है and यहाँ पर यह कुछ installation का process हो जाएगा start so यहाँ पर installation Dolby का हो चुका अभी आपको reboot नहीं करना है आपको simply यहाँ पर back जाना है and आपको यहाँ पर आना है download section में so download section में आने के बाद आपको यहाँ पर search करना है audio modification library so जैसी आप audio modification library type करेंगे आपके सामने यह आजाएगा then आपको इसको भी install करना है so यहाँ पर प्रेस करके install करेंगे and यहाँ पर यह file download हो रही है and यह install हो रही है and आप यहाँ पर देख सकते कि इसने Dolby Digital की file को यहाँ पर search कर लिया है and यह जो है उसी method से install करना है आपको कुछ अलग नहीं करना है so इस install कर लेते है and यहाँ पर file download हो रही है पीछे and यह जैसी download होगी यहाँ पर installation process start हो जाएगा so now यहाँ पर installation process start हो गया now यहाँ पर आता है tricky part so आपको यहाँ पर first of all यहाँ लिखा आएगा press a volume key so आपको यहाँ पर कोई भी volume key दवानी है like मैं volume up दवाता हूँ then उसके बाद pre installation continues do you want to skip audio play so यहाँ पर आपको जैसी यह option आता है pre installing continues so आपको यहाँ पर जो इसके बाद दवाना है वो है volume down की एक बार then उसके बाद दुबारा दूसरी बार then उसके बाद तीसरी बार volume down की then तीसरी बार के बाद आपको volume up की दवाना है एक बार then उसके बाद again volume down की पाँचवी बार then उसके बाद आपको yes दवाना है again मतलब की volume up की so इतना करने के बाद यहाँ पर मैं आपको combination दे दूँँगा कि मतलब प्री इंस्टॉल का वो जो option आया था, like यह जो option आया था, प्री इंस्टॉल, continues, इसके बाद आपको जो जो key combination टाइप करनी है, वो मैं आपको यहाँ पर screen पर दे दूँगा ताकि आपको idea हो जाएगा कि कैसे कैसे volume up and down की दबाना है, and make sure करें कि उसी manner में दबाएं, तभी जो है आपका Dolby Atmos यहाँ पर properly work करेगा, so इतना करने के बाद आपको simply reboot करना है, and यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Dolby Digital Plus का हमें जो है आइकन देखने को मिल रहा है, जैसे हम इसमें click करेंगे, यह हो जाता है, open and यह crash नहीं हो रहा है, and यह अच्छे से work कर रहा है, जैसे कि मैं आपको पहले ही दिखा चुका हूँ, so guys इसे आप अपने device में भी try कर सकते हैं, अगर आपकी device में work कर रहा है, तो नीचे comment section में अपने device का name, and वहाँ कौन सा MIUI version and android version use कर रहे हैं, वो जरूर comment करके बताएं, ताकि दूसरे लोगों के भी यहाँ पर help हो जाए, so guys this was all about this video, and मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगे, अगर आपके मन में अभी भी कोई doubt है, query या आपको कुछ problem आ रहे हैं, तो आप नीचे comment section में comment कर सकते हैं, even आप मुझसे instagram पे connect हो सकते हैं, वहाँ पर मैं जादा active रहता हूँ, so आप वहाँ पर भी मुझे message करके अपने doubts पूछ सकते हैं, so guys इस video हम यहीं पर end करेंगे, मिलते हैं ऐसी किसी new interesting वीडियो के साथ, till then, Jai Hind, take care and stay fit.